हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त संजीत सिंह Singh Ayurved में आप सभी का स्वागत करता हूँ। जैसे कि दोस्तों, आप सभी को पता है कि मैं दिनों दिन आपको बहुत ही बढ़िया, बेहतरीन आजमाए हुए नुस्खे दे रहा हूँ, जिनके रिजल्ट मेरे को मिल रहे हैं, लोग मुझे बता रहे हैं। तो इसी के चलते जैसे जैसे मैं नामर्दी के ऊपर नुस्खे दे रहा हूँ तो थोड़े गर्म भी हैं और शायद बहुत गर्म भी हैं बीच में। तो कई दोस्तों को पता नहीं लगता कि अब गर्मी कैसे निकाल लें या गर्मी का कौन सा ऐसा नुस्खा दें जिनसे उनकी गर्मी ख़त्म हो जाए, जिगर मसाले की गर्मियाँ जो फैली हुई है इतनी ज़्यादा वो ख़त्म हो जाए। तो आज मैं एक बहुत ही बढ़िया, बेहतरीन, ज़बरदस्त नुस्खा जो मैं देता हूँ मरीजों को, ठीक है जी। और ये हर एक मर्ज में काम करेगा, सिर्फ गर्मी में नहीं, गुर्दे में दर्द हो, चाहे फिर गुर्दे में सोजिश हो, गुर्दे में जलन हो, ठीक है जी, पेट में किसी तरीके की मतलब तकलीफ हो, ठीक है जी, और पेशाब पीला आ रहा हो, उन सभी मर्जों में ये काम करेगा, गर्मी को जड़ से ख़त्म करेगा। बहुत ही अच्छा, बेहतरीन, बढ़िया नुस्खा है ये, ठीक है जी। क्या करना है दोस्तों, कोई खास लंबा चौड़ा काम नहीं है। जो तो दोस्त हकीम हैं या जो इस लाइन में बड़े हुए हैं या इस काम को कर रहे हैं घर पे भी, मतलब अपने लिए, तो वो जल्दी बना लेंगे इस नुस्खे को, एक दिन की ही मार है, ठीक है जी। तो दोस्तों सबसे पहले आपने लेना है शुद्ध कलमी शोरा 20 ग्राम, शुद्ध कलमी शोरा दो तोले आपने लेना है, ठीक है दोस्तों, शुद्ध किया हुआ। शुद्ध करने का आपको तरीका पता ही है, कैसे उसको आंच पर रखना है, कैसे उसको बालना है, कैसे उसको शुद्ध करना है, कैसे उसकी आपने टुकड़ियाँ जमानी है, हर एक चीज़ आपको बता रखी है, लाइव भी दिखा रखी है। तो 20 ग्राम आपने शुद्ध कलमी शोरा लेना है। उसके बाद आपने लेनी है दोस्तों जोखार, ठीक है जी, आपने जोखार लेनी है 20 ग्राम, दो तोले, ठीक है जी। इसको भी अच्छे से पीस लेना है। फिर एक बात मैं पहले ही बता देता हूं कि जितना मैं मटेरियल बताऊंगा सभी आपने कपड़ छान ही लेना है, सारी चीजें, ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपने लेनी है लाजवंती 20 ग्राम, ठीक है जी, 20 ग्राम लाजवंती लेनी है। उसके बाद आपने लेनी है 50 ग्राम, पांच तोले सौंफ, ठीक है जी, पांच तोले आपने सौंफ लेनी है। उसके बाद आपने लेनी है कलौंजी, ये हमारी अचारों में भी डलती है, हमारे घुटनों के लिए भी सही होती है। आप सभी को पता होगा, अगर दूध के साथ इसका एक चम्मच खाया जाए हफ्ते में तीन बार, तो ये घुटनों को और कूनियों को बहुत अच्छे से चलाता है, जोड़ों को मजबूत बनाता है, ठीक है जी, और बुजुर्गों के लिए बहुत अच्छी भी होती है।
तो कलौंजी लेनी है आपने डेढ़ तोला, ठीक है जी। उसके बाद आपने लेना है मुलेसर, ठीक है जी, साठ ग्राम, ठीक है जी। ये छह आइटम में ये छह चीजें आपने लेनी है, कपड़ छान करके एक खरल में ले आनी है, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद क्या करना है दोस्तों, इसके अंदर आपने 50 ग्राम अर्के काशनी, 50 ग्राम अर्के काशनी में भिगो देना है इसको, इस सारे मटेरियल को भिगो देना है खरल के अंदर। फिर उसको अच्छी धूप में सुखाते रहना, सुखाते रहना, सुखाते रहना है। 50 ग्राम जब जज़ब हो जाए और जब वो सूख जाए, फिर पाउडर की तरह हो जाए, उसको एक मिक्सर में पीस लें अच्छे से, फिर दोबारा पाउडर कर लें, फिर कपड़ छान कर लें। कपड़ छान करने के बाद उसके साथ आपने 500 mg का कैप्सूल भरना है। 500 mg का कैप्सूल भरने के बाद पहले बंदे की तस्वीर जान लें, किस प्रकार का है, उसको क्या नुस्खा सूट करेगा और कौन से नुस्खे के साथ आपने ये नुस्खा लगाना है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है जी। 500 mg का कैप्सूल आपने हर रोज सुबह खाली पेट ताजे पानी के साथ खिलाना है। खट्टी तली चीजें बंद रखनी है, बिल्कुल बाजार का पिज्जा, बर्गर, चाउमीन, नूडल्स वगैरह ये सब चीजें बंद रखो उनकी, ठीक है जी। ज़्यादा से ज़्यादा उनको ठंडी चीज़ों का, जैसे कि अपना गूंद कतीरा उनको कहीं खाएं ज़्यादा से ज़्यादा और जल्दी काम करेगा, ठीक है जी। तो ऐसी कुछ चीज़ें ठंडी उनको लगा देनी है साथ में, वो ज़्यादा से ज़्यादा खाएं। और जो दोस्त मेरे, चाहे वो गर्मी का भी नुस्खा हो, चाहे सेक्स का हो, नामर्दी का हो, वो अपनी डाइट अच्छी रखें। डाइट जैसे अच्छा टाइम टू टाइम खाना खाएं, साफ सुथरा, और फल फ्रूट का ज़्यादा सेवन रखें, जूस का ज़्यादा सेवन रखें, दूध का ज़्यादा सेवन रखें, तब उनको जाके हर एक चीज़ का रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है जी। तो इस प्रकार आपने गर्मी का आज मैं नुस्खा आपको बोला था कि दूंगा एक बहुत बढ़िया नुस्खा, तो आज गर्मी का एक नुस्खा दे दिया। अच्छे से ध्यान से सुनकर इसको बनाएं दोस्तों, और जिस दोस्त ने ऑर्डर देना हो मेरे साथ कांटेक्ट कर सकता है। थोड़ी सी मेहनत लगेगी सिर्फ कलमी शोर में, शायद एक दिन भी खराब हो जाए आपका, अगर बड़ी मात्रा में बनाओगे आप। तो इस प्रकार आपने ये लेना है। उसके बाद दोस्तों क्या करना है आपने कि जब ये एक महीना खिला लो, पहले पंद्रह दिन खिलाकर उसके बाद चेक कर लेना बंदे को क्या पंद्रह दिन में रिजल्ट मिल रहा है इसका। अगर मिल जाता है फिर उसको खिलाएं मत, फिर उसको नामर्दी की दवाई शुरू करवा दें।
ठीक है जी? ये आपकी हर एक मर्ज पे काम करेगा। गुर्दे की सोजन हो, गुर्दे की जलन हो, चाहे दर्द हो, पेशाब पीला आ रहा हो, ठीक है जी? पेट में किसी तरीके की जलन होती हो, गर्मी हो शरीर में, ठीक है जी? सुबह खाली पेट बस एक कैप्सूल खिलाओ, तीस दिन, ठीक है जी? और कुछ दोस्तों का डिमांड थी कि आपके पास कौन कौन से नुस्खे पड़े देखिए, पड़े तो बहुत हैं, पर वो बुकिंगों पे हो चुके हैं। और कुछ गोलियाँ बस यही रह चुकी हैं हमारे पास। कोई ऑर्डर देना चाहता हो तो ठीक है। महारथी ग्यारह की कुछ गोलियाँ रह गई हैं, एक की, महारथी एक की, सॉरी तो लेना चाहता हूँ और इस संख्या सिंगरफ की गोलियाँ रह गई हैं कुछ, कोई दोस्त लेना चाहता हो तो ऑर्डर दे सकता है। कुछ नुस्खे ऐसे हैं जिनकी कीमत मैंने छः हज़ार से सात हज़ार कर दी है तो जो दोस्त लेना चाहता हो मेरे साथ कंटैक्ट करें, वो अपने तीन तीन महीने का मंगा कर मेरे साथ कंटैक्ट में रह सकते हैं। तीन तीन महीने का कोर्स करवाएँ अपना और अच्छा रिज़ल्ट पाएँ। ठीक है जी, तीला भी तैयार हैं, मले में भी तैयार हैं। ठीक है जी, और जो दोस्तों ने महारथी चौदह का था उसके दो पैकेट रह चुके हैं, महारथी ग्यारह का एक रह चुका है, महारथी एक का भी एक रह चुका है, महारथी दो की चार खराकें रह गई हैं, महारथी छः की सात खराकें रह चुकी हैं, और अपना महारथी तेरह अभी उसकी पड़े हैं तीन पैकेट, दो बुकिंग पे आज शायद हो जाए, जो दोस्त लेना चाहता हो ले सकता है। और पीछे की भी बुकिंग, संख्या ग्लोए की भी बुकिंग चल रही है, और संख्या नामर्दी तोड़ की भी बुकिंग बहुत अच्छे से चल रही है, जो दोस्त लेना चाहता है ले सकता है। बहुत ही सस्ता सा नुस्खा है ये, जिन दोस्तों ने बुकिंग करवानी हो वो करवा सकता है। और बहुत बहुत शुक्रिया मेरे दोस्तों कि आप मेरे को इतना प्यार दे रहे हो, साहस दे रहे हो और इतनी इज्जत दे रहे हो और रिजल्ट बताकर मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा दे रहे हो। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे दोस्तों, इसी तरीके से आप प्यार बनाए रखें। बहुत जल्द बढ़िया से बढ़िया आगे मैं नुस्खे लेकर आऊँगा आपके लिए।